आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक शख्स को देख रहे होंगे और ये हमारे देश के पहले उपराष्ट्रपति और देश के दूसरे राष्ट्रपति रहे dr. Sarvepalli Radhakrishnan हैं। आज हम लोग इनके बारे में विस्तार से बात करेंगे, इनके बारे में जानेंगे। और कुछ पिक्चर हैं, ये भी देख लीजिए। ये पिक्चर देख लीजिए, इसमें आप देख रहे हैं कि हमारे देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू आपको दिखाई दे रहे हैं। और ये आप देख रहे हैं कि हमारे देश की पहली महिला प्रधानमंत्री रही इंदिरा गांधी की पिक्चर भी आपको दिखाई दे रही है। ये आप देखिए इनका परिवार है और आप देखते हैं कि इनके जन्मदिन को हम लोग शिक्षक दिवस के रूप में मनाते हैं। तो अगर हम लोग राधाकृष्णन साहब के जन्म की बात करें तो आप देखेंगे कि पांच सितंबर, पांच सितंबर 1888 को तमिलनाडु के छोटे से गांव तिरुमनी में ब्राह्मण परिवार में इनका जन्म होता है। तो याद रखिए ब्राह्मण जाति से थे। और तमिलनाडु को अगर आप देखना चाहें तो चेन्नई इसकी राजधानी है, इसकी सीमा आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरल से लगती है। और आप देखिए 1 नवंबर 1956 में इसे राज्य बनाया गया था। विधानसभा में अभी वर्तमान में 234 सीटें हैं, राज्यसभा में 18 सीटें हैं, लोकसभा में 39 सीटें हैं। और इसका क्षेत्रफल अगर आप देखें तो 1,30,058 वर्ग किलोमीटर में आपका तमिलनाडु फैला हुआ है। आप देखेंगे इनके पिता का नाम सर्वपल्ली वीरास्वामी था। वे गरीब जरूर थे किंतु विद्वान ब्राह्मण थे इनके पिता, और इनके पिता के ऊपर पूरे परिवार की जिम्मेदारी थी। इस कारण राधाकृष्णन को बचपन से ही ज्यादा सुविधाएं नहीं मिली। और राधाकृष्णन ने 16 साल की उम्र में अपनी दूर के चचेरी बहन शिवा कम, कम्मू से शादी कर ली और जिनसे आप देखिए उन्हें 5 बेटी हुई, एक बेटा हुआ। इनके बेटे का नाम सर्वपल्ली गोपाल है, जो भारत के महान इतिहासकार थे। और राधाकृष्णन की जी की पत्नी की मौत 1956 में हो गई थी। भारतीय क्रिकेट टीम के महान खिलाड़ी है ना वी वी एस लक्ष्मण, ये इन्हीं के खानदान से ताल्लुक रखते हैं, याद रखिएगा। अगर हम लोग डॉक्टर साहब की शिक्षा की बात करें तो डॉक्टर साहब का बचपन तिरुमनी गांव में ही व्यतीत हुआ। वहीं से इन्होंने अपनी शिक्षा प्रारंभ की और आगे की शिक्षा के लिए इनके पिताजी ने क्रिश्चियन मिशनरी संस्था लूथरन मिशन स्कूल तिरुपति में दाखिला करा दिया, जहां भी आप देखिए 1896 से सन 1900 तक रहे। और सन 1900 में dr. Sarvepalli Radhakrishnan ने वेल्लूर के वेल्लूर के कॉलेज से शिक्षा ली और उसके बाद आप देखिए मद्रास क्रिश्चियन कॉलेज मद्रास से अपने आगे की शिक्षा पूरी की। और वह शुरू से ही एक मेधावी छात्र यानी कि पढ़ने में तेज छात्र थे। इन्होंने 1906 में दर्शन शास्त्र में एमए की किया, मास्टर डिग्री की। और राधाकृष्णन जी को अपने पूरे जीवन शिक्षा के क्षेत्र में स्कॉलरशिप मिलती रही है और जिससे ये आसानी से अपनी शिक्षा लेते रहे।
अगर हम लोग इनके कैरियर की बात करें तो आप देखेंगे 1909 में राधाकृष्णन जी को मद्रास प्रेसिडेंसी कॉलेज में दर्शन शास्त्र का अध्यापक बना दिया गया। फिर आप देखिए सन 1916 में मद्रास रेजिडेंसी या रेजिडेंसी कॉलेज में दर्शन शास्त्र के सहायक प्राध्यापक बन जाते हैं। 1918 में मैसूर यूनिवर्सिटी के द्वारा उन्हें दर्शन शास्त्र के प्रोफेसर के रूप में चुना जाता है। उसके बाद वो इंग्लैंड के ऑक्सफोर्ड में यूनिवर्सिटी में भारतीय दर्शन शास्त्र के शिक्षक बन गए। फिर आप देखिए शिक्षा को डॉक्टर राधाकृष्णन पहला महत्व देते थे और यही कारण है कि वो इतने ज्ञानी विद्वान रहे कि शिक्षा के प्रति रुझान में उन्हें एक मजबूत व्यक्तित्व प्रदान किया था और हमेशा कुछ नया सीखना पढ़ने के लिए उतारू रहते थे। जिस कॉलेज से आप देखिए इन्होंने एमए किया वहीं का इन्हें उपकुलपति बना दिया गया, किंतु डॉक्टर साहब ने एक वर्ष के अंदर ही इसे छोड़कर बनारस विश्वविद्यालय में उपकुलपति बन गए। इसी दौरान वे दर्शन शास्त्र पर बहुत ही सी पुस्तकें भी लिखा करते थे, तो लेखक भी रहे, किताबें भी लिखी इन्होंने। डॉक्टर राधाकृष्णन विवेकानंद और वीर सावरकर को अपना आदर्श मानते थे और इस इनके बारे में इन्होंने गहन अध्ययन भी कर रखा था। डॉक्टर साहब ने अपने लेखों और भाषणों के माध्यम से समूचे विश्व को भारतीय दर्शन शास्त्र से परिचित कराने का प्रयास किया और डॉक्टर राधाकृष्णन बहुआयामी प्रतिभा के धनी होने के साथ ही देश की संस्कृति को प्यार करने वाले व्यक्ति भी थे। और आप देखेंगे कि इनकी राजनीति में आगमन की बात करें तो जब भारत को स्वतंत्रता मिली उस समय जब जवाहरलाल नेहरू ने राधाकृष्णन से यह आग्रह किया कि वह विशिष्ट राजदूत के रूप में सोवियत संघ के साथ राजनयिक कार्यों की पूर्ति करे। आज आप लोग रूस देख रहे हैं ना, उसको मिलाकर आप देखिए कुछ और देश उसमें शामिल थे, सोवियत संघ के नाम से आप लोग जानते थे। ये उन्नीस सौ इक्यानवे में विघटन हो गए थे, अलग देश हो गए थे। नेहरू जी की बात को स्वीकारते हुए डॉक्टर राधाकृष्णन ने उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ उनचास तक संविधान निर्मात्री सभा के सदस्य के रूप में भी काम किया। संसद में सभी लोग उनके कार्य और व्यवहार की बेहद प्रशंसा करते थे। अपने सफल अकादमिक करियर के बाद उन्होंने राजनीतिक में अपना कदम रखा। एक बात आप देखिए, उस समय आजादी के समय सभी नेता आप देखिए कितने पढ़े लिखे थे, तब जाकर आप देखिए बहुत सारी समस्याएं खड़ी हुई थी, हम लोगों ने उनका समाधान किया। आज के नेताओं को आप लोग देख लीजिए, कोई आठवीं, कोई दसवीं, कोई बारहवीं तक है पास। बड़ी बात होती है कि अगर आप देखिए उसके पास अच्छी डिग्री है और पढ़ा लिखा है। तेरह मई उन्नीस सौ बावन से तेरह मई उन्नीस सौ बासठ तक वे देश के उपराष्ट्रपति रहे हैं। अगर आप लोग संविधान पढ़ा होगा तो संविधान के अनुच्छेद तिरसठ को पढ़िए आप लोग, भाग पांच में, इसमें भारत के उपराष्ट्रपति की बात की गई है। अनुच्छेद अगर चौसठ को पढ़ेंगे तो उपराष्ट्रपति का राज्यसभा का पदेन सभापति होने की बात की गई है। अनुच्छेद पैंसठ में राष्ट्रपति के पद में आकस्मिक रीति के दौरान उसकी अनुपस्थिति में उपराष्ट्रपति का राष्ट्रपति के रूप में कार्य करना और उसके कृत्यों का निर्वहन करना। अनुच्छेद छियासठ में आप देखिए उपराष्ट्रपति के निर्वाचन की बात की गई है। अनुच्छेद सड़सठ में उपराष्ट्रपति की पदावधि की बात की गई है। अनुच्छेद अड़सठ में उपराष्ट्रपति पद की रिक्ति के भरने के लिए निर्वाचन करने का समय और आकस्मिक रिक्ति को भरने के लिए निर्वाचित व्यक्ति की पदावधि की बात की गई है।
और अनुच्छेद उनहत्तर में देखें तो उपराष्ट्रपति द्वारा जो शपथ या प्रतिज्ञा लिया जाता है उसके बाद की बात की गई है, ठीक है। फिर आप देखते हैं कि 13 मई उन्नीस सौ बासठ को ही वे भारत के राष्ट्रपति निर्वाचित होते हैं। राजेंद्र प्रसाद की तुलना में इनका कार्यकाल काफी चुनौतियों भरा रहा है। और राष्ट्रपति अगर हम लोग बात करें तो संविधान के भाग पांच में ही अनुच्छेद बावन भारत के राष्ट्रपति से संबंधित है। अनुच्छेद तिरपन संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होती है। अनुच्छेद चौवन में आप देखेंगे राष्ट्रपति के निर्वाचन की बात की गई है। अनुच्छेद पचपन में राष्ट्रपति के निर्वाचन की रीति की बात की गई है। अनुच्छेद छप्पन में राष्ट्रपति की पदावधि की बात की गई है। अनुच्छेद संतावन में पुनर्निर्वाचन के लिए पात्रता की बात की गई है। अनुच्छेद अंठावन में राष्ट्रपति निर्वाचित होने के लिए क्या अर्हताएं होनी चाहिए उसकी बात की गई है। अनुच्छेद उनसठ में राष्ट्रपति के पद के लिए क्या शर्तें होनी चाहिए उसकी बात की गई है। अनुच्छेद साठ में राष्ट्रपति द्वारा जो शपथ लिखी ली जाती है, प्रतिज्ञान किया जाता है, उसकी बात की गई है। और अनुच्छेद इकसठ में राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने की प्रक्रिया की बात की गई है। और अनुच्छेद बहत्तर को अगर आप पढ़े ना तो क्षमा आदि की और कुछ मामलों में दंडादेश की निलंबन, परिहार, लघुकरण की राष्ट्रपति की जो शक्ति है ना उसकी बात की गई है। तो ये अनुच्छेद जरूर याद रखा करिए किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो, क्योंकि वहां क्वेश्चंस पूछे जाते हैं आपके। क्योंकि जहां एक और आप देखिए भारत चीन और पाकिस्तान, पाकिस्तान भारत के चीन और पाकिस्तान के साथ युद्ध हुए और जिससे चीन के साथ भारत को हार का सामना करना पड़ा। वहीं दूसरी ओर दो प्रधानमंत्रियों का देहांत भी इन्हीं के कार्यकाल के दौरान हुआ। उनके काम को लेकर साथ वालों को उनसे विवाद कम, सम्मान ज्यादा था। और आप देखिए अगर आप लोग देखें ना, चाइना ये है, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, पांच राज्यों की सीमा लगती। पाकिस्तान भी उन्नीस सौ सैंतालीस तक हमारा हिस्सा था। या आप देखिए लद्दाख, जम्मू कश्मीर, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, इन पांच राज्यों की सीमा आपकी पाकिस्तान से लगती है। बांग्लादेश भी पहले पाकिस्तान का हिस्सा हुआ करता था। उन्नीस सौ सैंतालीस में बांग्लादेश पाकिस्तान को मिला था, लेकिन उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ था, उसी समय आजाद हो गया था बांग्लादेश। उस समय हमारे देश की प्रधानमंत्री थी इंदिरा गांधी। इनकी कुछ किताबें हैं, ये भी देख लीजिए। भारत और चीन, भारत और विश्व, भारत की अंतरात्मा, भारतीय संस्कृति कुछ विचार, भारतीय दर्शन एक और भारतीय दर्शन दो, गौतम बुद्ध जीवन और दर्शन, नव युवकों से प्रेरणा पुरुष, स्वतंत्रता संस्कृति, उपनिषदों का संदेश, ये सब आप देखेंगे पुरस्कार हैं। क्या इनकी किताबें हैं। अब आप देखेंगे इतना अच्छा काम करोगे तो स्वाभाविक सी बात है सम्मान मिलेगा, पुरस्कार मिलेंगे। तो उन्नीस सौ इकतीस में अंग्रेजी सरकार से डॉक्टर राधाकृष्णन को सर की उपाधि दी गई थी। इसी वर्ष उन्होंने बौद्धिक सहयोग हेतु लीग ऑफ नेशन कमेटी के ना, के लिए नामित किया गया था। उन्नीस सौ चौवन में देश के पहले उप राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने उन्हें दार्शनिक और शैक्षणिक उपलब्धियों के कारण भारत रत्न पुरस्कार दिया गया था और उन्नीस सौ चौवन में ही शुरू हुआ था भारत रत्न। उनके जन्म दिवस के दिन को आप देखते हैं उन्नीस सौ बासठ से शिक्षक दिवस के रूप में आयोजित करने की शुरुआत भी हुई थी।
और इंग्लैंड की सरकार ने इन्हें ऑर्डर ऑफ मेरिट सम्मान भी प्रदान किया था। पॉप जॉन पॉल ने इन्हें गोल्डन स्पर प्रदान भी किया था, ये भी याद रखिएगा। अमेरिका सरकार ने उनकी मृत्यु के बाद आप देखिए 1975 में टेम्पलटन पुरस्कार दिया। ये पुरस्कार धर्म में कार्य करने हेतु दिया जाता है। वे पहले गैर ईसाई व्यक्ति थे इस पुरस्कार को पाने वाले। और जैसा कि आपको बताया कि हमारे देश में द्वितीय किंतु अद्वितीय राष्ट्रपति डॉक्टर राधाकृष्ण रा, sarvepalli radhakrishnan के जन्मदिन 5 सितंबर को प्रतिवर्ष शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है। और इस दिन समस्त देश में भारत सरकार द्वारा श्रेष्ठ जो शिक्षक होते हैं उन्हें पुरस्कार भी दिए जाते हैं। अब जैसा कि आप जानते हैं कि अंतिम समय आता ही है तो इनकी मृत्यु। अपना संपूर्ण जीवन पुस्तकों एवं ज्ञान को समर्पित करने वाले dr sarvepalli radhakrishnan का देहांत एक लंबी बीमारी के बाद 17 अप्रैल 1975 के दिन हुआ था। इनकी एक डॉक्यूमेंट्री देख लीजिए। राधाकृष्णन एक विद्वान शिक्षक दार्शनिक थे। उनको धर्म और दर्शन से काफी रुचि रही है। उन्होंने अपने जीवन काल के 40 साल एक शिक्षक के रूप में बिताए। यह कहना गलत ना होगा कि वे एक आदर्श शिक्षक थे। उनके पुत्र एस गोपाल ने साल उन्नीस सौ नवासी में इनकी जीवनी भी प्रकाशित की थी। इतने प्रसिद्ध और सार्वजनिक व्यक्ति के होने के बाद इससे पहले उनके जीवन पर कोई भी आधिकारिक जानकारी उपलब्ध नहीं रही है। यद्यपि उनके पुत्र ने यह जरूर स्वीकार किया कि उनके जीवन पर लिखना एक चुनौती वाला काम है, चूंकि यह संवेदनशील कार्य है। किंतु साल उन्नीस सौ बावन में बावन में न्यूयॉर्क में लाइब्रेरी ऑफ लिविंग फिलोसफर्स नामक श्रृंखला जरूर डॉक्टर राधाकृष्णन के विषय में आधिकारिक वर्णन देती है और उस समय इस डॉक्यूमेंट्री को लेकर राधाकृष्णन ने भी कोई आपत्ति नहीं जताई थी। तो एक शॉर्ट Biography, शॉर्ट कहानी आप लोग कह सकते हैं dr sarvepalli radhakrishnan की है। और किसी के बारे में जानने की दिलचस्पी हो तो आप लोग बताते रहिए, वरना इस तरह की राष्ट्रपतियों की श्रृंखला चलती रहेगी।